गर्मी में सर्दी का अहसास करवाएगा मनाली का रोतांग पास जिहां आपने सही सुना इस समय मनाली के अंदर रोतांग पास जाने वाले हर टूरिस्ट का यही विचार है और वो सत्य परतीत होता है क्योंकि जिन्होंने फ्रीज के अलावा बरप पहाड उपर नहीं देखी है तो उनके लिए तो कोतुहल है और जो गर्मी से प्रेशान है उनके लिए सर्दी का एसास रोतांग पास ही हो सकता है और नजारे ऐसे कि दिलकुस हो जाएगा गार्डन गार्डन हो जाएगा ऐसा लग रहा है कि हम जन्नत के अंदर विचरन कर रहे हैं और एलोकिक दर से पा रहे हैं इस वीडियो में आपको रोतांग पास जाने का मनाली एंटरी के नाम से जाना जाता है और रोतांग पास पर मिट इसके अलावा बाइक अलाउड है या नहीं इसके अलावा इस पेसल बात बताने वाला हूं इसी वीडियो में जो रोतांग पास जाना चाहते हैं मनाली आ रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही काम का होने वाला है और आप ऐसे नजारे हमारे टीम के साथ गूमना चाहते हैं तो संपर कीजिएगा इमेल इंस्टाग्राम और वाट्सअप के लिंक डिस्क्रिप्शिन में दिये गए हैं और उसमें मोबाइल नमर जरूर लिखिएगा आपके अनुसर आइटरनरी या यातरा कारिकरम बनाने में हमें सहयोग मिल सके तो यह है नजारे और भी सुंदर होने वाले हैं जैसा कि आपने वीडियो के एंट्रो में देखा और मनाली से आप जाना साते हैं ले लडाक तो वो भी रस्ता खुला है और ये रोतंग पास बंद कब होता है वो भी बताओंगा इसमें रोतंग पास जाने के लिए जरूरी है रोतंग पास परमिट इसके अलावा ग्रिन टेक्स जो मनाली एंट्री के नाम से जाना जाता है और यह ग्रिन टेक्स मनाली के अंदर एंट्री करते ही लगेगा और साथ में यह 9 दिन तक वेलिड रहता है और इसका चार्जेज अलग-अलग गाड़ियों के लिए अलग-अलग है 100 रुपे से श्टार्ट होकर 500 रुपे तक इसका चार्जेज लिया जाता है और रोतांग पास जाते समय ग्रिन टेक्स अवसे चेक किया जाता है लेकिन यदि आपकी गाड़ी हिमा चलकी है तो आपको ग्रिन टेक्स पे नहीं करना होगा बाकी सबी स्टेट की गाड़ियों को green tax पे करना होता है जो online और offline दोनों mode में बनता है आप कहेंगे तो उसका अलग से मैं video ला सकता हूँ second आपको चाहिए row tang pass permit और उसकी चल रही है बहुत मारा मारी जो केवल और केवल online बनता है और जिसकी site 10 बजे morning में और साम को चार बजे दो बार खुलती है और इसके अंदर 1200 permit दिन में बनते हैं और मैं आज की latest situation आपको मैं दिखाना चाहता हूँ यह है पूरी booking आज की और यह 13 मई की advance booking भी चल रही है 7 दिन पहले permit बना सकते हैं पूरी जानकारी एक मैंने separate वीडियो बना कर आपके लिए परस्तूत की है उस वीडियो का permit आप रोतंग पास कैसे निकालें तो उसकी जानकारी के लिए मैं उस वीडियो को description में और आई बटन पर लगा देता हूँ उसको देख सकते हैं और जो ये वीडियो आपके screen पर दिखाई दे रही है वो latest आज की ही है सबसे बड़ी बात है कि ये आज की ही वीडियो है इस बात पर वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूर कीजेगा और जो रोतंग पास आपका दोस्त जाना चाता है उसको जरूर take कीजेगा एक नमबर बेस्ट सीन आ रहा है दो नमबर और आएगा वो भी बच अच्छा लगता है मेरे को तो ये है मेरे लिए मैं यहां से गुजरता हूँ तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है इस location का नाम बताना है मैं अनुमान लगाने में आपका सहयो करूँगा location को सी है तो आपको location बतानी आपको लोकाशन है इस सनो गयलेरी के एंदर गुजरते वे एक फिलम की शुटिंग वी थी तो उस फिलम का नाम बताना है और location का भी नाम यदि आप अच्छे गुम्मकड है तो बता सकते हैं इस सनोगेलेर के अंदर गाड़ी रोकना मना है और यदि आप गाड़ी रोकते हैं तो पुलिस निशित्रों से कारवाई करेगी क्योंकि यहाँ पुलिस बहुत सक्त है और इस कॉमेंट पर आपकी राय क्या है करप्या बताईएगा और हम आपको भी सपोर्ट करते हैं और आतराकारी करम बनाते समय इस बात का वीशेस द्यान रखिएगा कि ट्यूजडे को रोतंग पास बंद रहेगा सबसे जदा पुछा जाने वाला क्यूसन रोतंग पास पर बाइक अलाउड है या नहीं तो इसकी दो परस्तितियां है अभी की हम बात करें तो बाइक नहीं अ और इसमें आपको एंटरी मिलेगी रोतंग पास में सुबह 9 बजे और 4 बजे तक 9 बजे से 4 बजे तक अलाउडबाद में एंटरी नहीं मिलेगी रोतंग पास पूरणतिया खोल दिया गया है लेकिन एक बहुत बड़ी कमी रख दी गई है वो कमी इसी वीडियो में बताने वाला हूं जो मैंने स्टाटिंग के अंदर बोली थी इस पेसल यह है कि व्यास नदी का जो उद्गम इस्तल है जहां ओरिजन होता है व्यास कुंड वहां एक टेंपल बना हुआ है वहां तक आप आराम से ट्रेक करके जा सकते हैं तो उसका ट्रेकिंग भी हम करवाते हैं हमार तक लिए चलूंगा और अब देख लीजिएगा ट्राफिक कंडिशन कि टूरिस्ट कितने आ रहे हैं परमिट कम क्यूं पढ़ रहे हैं खुद आंकों से देख लीजिएगा और मैं बार-बार निवेदन कर रहा हूं कि वीडियो पूरा देख कियेगा अधूरा ग्यान आप के लिए रोतांग पास आते हो तो गातक हो सकता है और जो हार्ट और बीपी के पेसेंट है आक्सिजन लेवल कम रहता है वो आप यहां न जाएं तो अच्छा रहेगा और दो साल से छोटे बचे उनको ने लाएं तो ठीक रहेगा यह निवेदन कर रहा हूं और नजारे तो का यह ट्राफिक कंडिशन है और साथ में अब हम जो कमी रख दी गई है वो बताना चाहूंगा यह जो रोतांग पास यह देख लिए रोतांग पास टॉप और यहां स्कुटर भी चल रहें और यह लेटेस्ट नजा रहा है रोतांग पास का हमारी टीम की परस्तुती के लि कमी क्या रही कमी यह रख दी कि आपको टोप पर जाकर वापिस ही आना पड़ेगा यानि आप अटाल टरनल कोक्स और ग्रामफू होते हुए वापिस अटाल टरनल नहीं निकल पाएंगे यह कमी रख दी गई है वीडियो अच्छा लगा तो शेयर सब्सक्राइब जुरूर किजिगा जै हिंद